हमेशा से विवादों में घिरे रहने वाले झारखंड राज्य का सबसे बड़ा सरकारी अस्पताल रिम्स एक बार फिर से सुर्खियों में है। कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों के बीच रिम्स में आउटसोर्सिंग पर विभिन्न पदों के लिए कर्मचारियों को बहाल किया गया था, लेकिन मरीजों की संख्या कम होते ही रिम्स की ओर से अनुबंध में बहाल किए गए कर्मचारियों को हटाने का आदेश दिया गया है। अस्पताल प्रबंधन के इस फैसले के बाद मंगलवार को आउटसोर्सिंग कर्मचारी और कॉन्ट्रैक्ट ले चुकी कंपनी के बीच हुई वार्ता बेनतीजा रही। इसके बाद कर्मचारियों ने लंबित पैसे के भुगतान को लेकर प्रदर्शन किया। इसके अलावा कर्मचारियों ने हॉस्टल खाली करवाए जाने को लेकर भी रिम्स प्रबंधन के खिलाफ अपनी भड़ास निकाली है।
जिनको रखा जा रहा है कोई क्लियर नहीं है, ठीक है। यहाँ पे मिसिंग डेट हो गया सर, जो छह तारीख से भी ज्वाइन किया है उसका डेट पंद्रह तारीख को निकाल दिया गया है। तो सबसे पहले जो मिसिंग डेट है उसको क्लियर किया जाए, तब तो उसके बाद फॉर्म भराया जाए। और डेट और सैलरी कब दिया जाए सर, सैलरी बहुत जरूरत है, उसको पहले लिखित में उन लोग को दिया जाए। प्लस की गर्ल्स को हॉस्टल से निकाला जा रहा है, जबकि उन लोग पास ना सैलरी ना कुछ पैसा है, कहाँ से आएंगे उन लोग, ना बस वगैरह चल रही है। तो सबसे पहले हॉस्टल में उन लोग को रखा जाए, जैसे खाना पीना दिया जा रहा था उन्हें दिया जाए।
मैं यहाँ एम एल पार्किंग में सुपरवाइजिंग का काम कर रही हूँ। सुपरवाइजिंग के पोस्ट के लिए हम लोग को कहा गया, इसमें कोई पोस्ट नहीं है सुपरवाइजिंग का, लेकिन जब हम यहाँ पे आए तो हम लोग को कहा गया कि ये पोस्ट क्रिएट किया गया क्योंकि जो यहाँ जितने स्टाफ यहाँ काम करेंगे उन लोग को संभालने के लिए सुपरवाइजर का पोस्ट क्रिएट किया गया है। इसमें ट्वेंटी थाउजेंड पैसा सबको मिलेगा, सारे सुपरवाइजर को। लेकिन अभी हम लोगों को एम टी एस में डाल दिया गया है और बोल रहा है कि दस हजार पैसा मिलेगा। यहाँ पे सुपरवाइजर की नीड होने के कारण यहाँ पे सुपरवाइजर पोस्ट के लिए यहाँ क्रिएट किया गया। तभी यहाँ I S sir थे, आशीष अग्रवाल सर, उन्होंने कहा कि आप सुपरवाइजर पोस्ट के लिए यहाँ पे काम करेंगे। तभी अभय सर लोगों ने ये बोला कि ये इनके कहने पर ये किया गया है और हम लोग को बोला गया कि बीस हजार सैलरी दिया जाएगा और बीस हजार सैलरी की बात नहीं हो रही है। अभी हम लोग को एम टी एस में डाल दिया गया है और दस हजार देने की बात कही जा रही है, जबकि यहाँ पे टोटल बाईस सुपरवाइजर हैं।
एक बार फिर सुर्खियों में रिम्स अस्पताल, झारखंड का सबसे बड़ा अस्पताल एक बार फिर से सुर्खियों में है। पहले की बहाली अब हटाने का आदेश। पहले तो कर्मचारियों को बहाल कर लिया गया और अब उन्हें हटाने का आदेश जारी कर दिया गया है। कर्मचारियों और कंपनी के बीच हुई वार्ता रही बेनतीजा, कोई भी समाधान अभी तक नहीं निकल पाया है। लंबित पैसे के भुगतान को लेकर लगातार प्रदर्शन जारी है। रिम्स प्रबंधन के खिलाफ निकाली भड़ास, कर्मचारियों का गुस्सा यहां पर देखने को मिल रहा है रिम्स प्रबंधन के खिलाफ। तो एक बार फिर सुर्खियों में झारखंड का सबसे बड़ा सरकारी अस्पताल रिम्स अस्पताल, पहले की बहाली अब हटाने का आदेश। और इसी पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता आशीष कुमार जुड़ चुके हैं। आशीष, अभी तक एजेंसी और रिम्स के बीच जो भी बातचीत हुई है उससे कोई हल नहीं निकल पाया है। कर्मचारियों का ये कहना है कि पहले तो उन्हें कोरोना काल में तीन से छह महीने तक के लिए अपॉइंट किया गया था, लेकिन उन्हें एक महीने बाद ही हटा दिया गया और वेतन भी नहीं दिया गया है। आशीष।
जी जी जैसे कि आपको बता दूं, कोरोना संक्रमण जब बढ़ता मामला आ गया था तब रिम्स द्वारा आउटसोर्सिंग कर्मचारियों को नियुक्त किया गया था। मैं आपको बता दूं कि आउटसोर्सिंग वो कर्मचारी थे जो प्राइवेट कंपनी से रिम्स में कार्यरत थे, उनको जो भी कोविड सेंटर में चाहे वो पैथोलॉजी लैब हो या डेस्क पे काम करना हो या पर्ची कटवाना हो, वहां पर वो कार्यरत थे। इनमें तीन सौ से ऊपर आपके कर्मी थे जिनको रिम्स में डाला गया था, रिम्स में कार्यरत थे। लेकिन जब से आउटसोर्सिंग के एक नोटिस आया हुआ है कि जो भी लोग ग्यारह मई से पहले भर्ती हुए हैं सबको हटा दिया जाएगा। उसको लेकर रिम्स में गहमा-गहमी के मामले शुरू हो गए थे लोगों के बीच, जो वहाँ के कर्मचारी उनके साथ और रिम्स प्रबंधक और आउटसोर्सिंग के या के जो मैनेजिंग डिपार्टमेंट है उनके बीच में बहस चली रही थी। तीन दिन से माहौल बहुत गर्म था, जिसको लेकर अभी बैठक हुई है, कुछ देर पहले बैठक हुई, लेकिन अभी तक से कोई पूर्ण रूप से नतीजा नहीं निकला है।
आशीष, एजेंसी का कहना है कि उसकी जिम्मेदारी सिर्फ मैन पावर को सप्लाई करना था, वेतन देने की जिम्मेदारी रांची अस्पताल की है। तो असल में ये वेतन देने की जिम्मेदारी है किसकी? आखिरकार तो इसमें कर्मचारी ही पिस रहे हैं।
जी बिल्कुल, इसमें जब कर्मचारियों को नियुक्त किया गया था तो उनको ये नहीं बोला गया था कि जो भी भुगतान हुआ पैसों का वो आपके रिम्स करेंगे, लेकिन उस समय उनको बोला गया था कि जो आउटसोर्सिंग की कंपनी है, पी एम एस करके जो कंपनी है वो पैसा भुगतान करेगी। लेकिन अभी ये मामला सामने आने के बाद उन्होंने सीधे मना कर दिया है कि जो भी पैसों का भुगतान होगा वो रिम्स के द्वारा ही की जाएगी, जिस पर अभी बैठक चल रही है, सचिव तक बात पहुंची है, उनके द्वारा भी कुछ ना कुछ कार्रवाई की जाएगी। लेकिन फिलहाल आपको बता दूं, जितने भी आउटसोर्सिंग के जितने भी कर्मचारी थे उनको रिम्स से निकाला जा चुका है, उनका जहां पर वो रहते थे वो खाली करा दिया गया है। और कल एक नोटिस आया था जिनके तहत वो जो आउटसोर्सिंग की जो भी स्टाफ नर्सेज जो हॉस्पिटल में थी उनका रहना और खाना दोनों रिम्स द्वारा बंद करा दिया चुका है। जी।
जी आशीष, शुक्रिया आपका तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए। हमारे साथ जे ई सी नर्सिंग स्टाफ से नित्यानंद जी भी जुड़ चुके हैं। नित्यानंद जी, क्या मांग है आपकी, क्यों आपको वेतन नहीं मिल पा रहा है और अगर आपकी मांग पूरी नहीं होती है तो आगे आपका रुख क्या होने वाला है?
मैम, हम लोग एक बी एस सी नर्सिंग में टी एन एम कंपनी द्वारा रिम्स में कार्यरत है।
हम्म
जब कोविड का बढ़ता बढ़ रहा था तो रिम्स द्वारा, क्योंकि वहाँ मैन पावर की कमी थी तो रखा गया, लेकिन जब अब कोविड खत्म हो गया तो उनके द्वारा एक लेटर, रिम्स प्रबंधन द्वारा एक लेटर जारी किया गया इसमें कि कहा गया कि जो लोग भी ग्यारह पाँच के बाद ज्वाइन किए हैं उन्हें हटा दिया जाए।
हम्म नित्यानंद जी, अभी तक आपकी मांगों पर प्रशासन ने किसी तरह का कोई संज्ञान लिया है?
जी नहीं।
धन्यवाद नित्यानंद जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो एक बार फिर से सुर्खियों में रिम्स अस्पताल।